थोड़ा सा हिलाओ, थोड़ा सा, एक बार और, एक बार और बना ली मैडम। मैडम इसे डर है। रख दो नीचे रख दो। मैं देख कार्टून आया हमारे हॉस्पिटल में। मैं देख हमारे हॉस्पिटल में कार्टून आया है, देख। बस मैडम ये तो शक्तिमान हो गई।
दोस्तों ये जो वीडियो देखी ये एक ऐसी वीडियो है जिसमें ये जो बच्चा है इस बच्चे को बाहुबली बच्चा बोला जा रहा है, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा जब कोई बच्चा पैदा होता है तो बड़ा ही क्यूट सा, बहुत ही मासूम सा होता है। इवन ये बोलते हैं कि उसके हाथ पर भी जरा सा भी प्रेशर मत डालना, पैर पर जरा प्रेशर मत डालना, क्योंकि अगर मुड़ गया तो वो ऐसे ही मुड़ा रह जाएगा, यानी कि इतनी कोमल हड्डियाँ होती हैं। पर लेकिन आप लोगों ने अगर ध्यान से देखा होगा ये बच्चा जस्ट पैदा हुआ और इस बच्चे को जैसे ही नर्स ने पकड़कर उसको देखा तो यहाँ पर वो पूरी ट्रे उठा ली। तो यहाँ पर ये एक बड़ा ही एक डिफरेंट सा वीडियो देखने को मिला। यहाँ पर एक बच्चे ने शेयर किया कि सर बाहुबली बच्चा पैदा हुआ है। पर लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि ऐसा नर्स को नहीं करना चाहिए अगर रियलिटी में देखा जाए तो, ठीक है, क्योंकि इससे बच्चे के हाथ और पैर जो हैं या फिर बॉडी के किसी भी पार्ट पर बहुत ही नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। जो भी डॉक्टर, कई सारे डॉक्टर्स जो हैं इस लेक्चर को देख रहे हैं, अगर कोई ऐसा डॉक्टर है जो कि बच्चों के साथ में बेसिकली कनेक्टेड है, बच्चों की बीमारियों के साथ में, वो यहाँ पर इसके बारे में बखूबी बता सकते हैं, क्योंकि मैं अक्सर कई सारे आर्टिकल पढ़ता रहता हूँ तो इन सब चीज़ों के बारे में पता रहता है। मजाक मजाक में इस जो बच्चे को यहाँ पर इस तरीके से लटका रखा था, ये इसके लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो सकता है, ये आप लोग समझ सकते हैं। लेकिन फिर भी वही है कि मजाक मजाक में इंसान जो है कई बार कई सारी गलतियाँ कर बैठता है। जैसे आप लोगों ने मजाक देखी थी, वही मजाक जो है आज पूरा नेशनल लेवल पर पूरा एक बहुत बड़ा इशू बन गया। आज ही the hindu ने यहाँ पर ये आर्टिकल पब्लिश किया, बेसिकली किसके साथ में, महात्मा गांधी जी की पिक्चर के साथ में। कल आप लोगों को याद होगा एक वीडियो मैंने आप लोगों से शेयर की थी टेलीग्राम पर, और वो वीडियो जो थी मैंने आप लोगों को बताया था कि कहीं ना कहीं एक तरीके से बहुत ही खतरनाक लेवल का नेगेटिव इंपैक्ट डाल रही थी यहाँ पर बेसिकली सोसाइटी के ऊपर। एक छोटे से बच्चे को एक टीचर क्लास में पिटवा रही है दूसरे बच्चों से ये बोलकर कि ये बच्चा जो है मुस्लिम कम्युनिटी से आता है। आप लोग सोचकर देखो उस बच्चे की मानसिक हालत कैसी हो रही होगी उस टाइम पर, और आगे क्या बच्चा वो अपने आप को कभी रिकवर कर पाएगा। वो तो चलो एक बात हो गई। अब सोचो यहाँ पर जिस माँ बाप का वो बच्चा होगा उनको जब इसके बारे में पता चलेगा उन माँ बाप की क्या रिएक्शन होगी। सोचो उस पर्टिकुलर कम्युनिटी, जिस पर्टिकुलर कम्युनिटी से वो बच्चा निकल कर आता है, वो पर्टिकुलर कम्युनिटी किस तरीके से रिएक्ट करेगी। अब दो कम्युनिटी के बीच में यहाँ पर ये एक तरीके से कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं एक लड़ाई का रीजन भी बन सकता है। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इन टीचर के खिलाफ क्या किया गया, सेक्शन तीन सौ तेईस के तहत जो punishment for the voluntary causing hurt, क्योंकि उसको हर्ट किया जा रहा था, उस बच्चे को, उसको पीटा जा रहा था, बच्चों के द्वारा पिटवाया जा, उस टीचर के द्वारा दूसरे बच्चों से उस बच्चे को पिटवाया जा रहा था। तो ये कंडीशन आप लोग समझ सकते हैं। इसी के साथ में यहाँ पर देखने को मिलेगा पाँच सौ चार, ये एक तरीके से कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि जो सोसाइटी के अंदर में पीस है, हार्मनी है, उसको भी यहाँ पर बहुत हद तक यहाँ पर आप लोग बोल सकते हैं कि उसको खराब कर सकता है। तो ये सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिली, और वो भी एक टीचर ऐसी हरकत कर रहे हैं। ये केस निकल कर आया था उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर से।
आप लोग जाकर देखिएगा, ये वीडियो जो है पूरी शेयर की गई थी यहाँ पर, कल शेयर की थी बेसिकली। क्या हो गया, ये वीडियो थी, ठीक है। इसमें सबसे जो इरिटेटिंग बात लग रही है, यहाँ टीचर गाली तक दे रही है, ठीक है, गाली तक दे रही है यहाँ पर, वो भी सारे बच्चों के सामने। मतलब टीचर मुझे लग नहीं रहा कि वो टीचर टीचर रह गए, टीचर की कैटेगरी से नाम मतलब एक तरह से खत्म कर देना चाहिए ऐसे इंसान का। पूरे दिन जो है वो ट्विटर पर ट्रेंड करता रहा यहाँ पर। इनका नाम इनका नाम है तृप्ता त्यागी, तो हैशटैग तृप्ता त्यागी अरेस्ट, ये यहाँ पर पूरे दिन ट्विटर पर ट्रेंड करता रहा यहाँ पर। तो ये बहुत ही एक शर्मनाक हरकत देखने को मिली, जो कि इसी के चलते इनके खिलाफ जो है वो एफ I R दर्ज कर ली गई और इतना बड़ा इशू बन गया कि आज की डेट में the Hindu newspaper ने इसके ऊपर आर्टिकल निकाला। आप लोग समझ सकते हैं यहाँ पर कि गांधी जी बता रहे हैं टीचर को कि कैसे पढ़ाना है आप लोगों को, किस तरीके से चीजों को यहाँ पर लेकर चलना है। तो ये कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं, अगर एथिकल एजुकेशन के बारे में लिखने की बात की जाए तो ये बात निकल कर आती है। और टीचर को कम से कम ये चीज होनी चाहिए यदि एथिक्स का सब्जेक्ट पढ़ना है जी एस पेपर फोर के अंदर में, तो ये चीज जो है वो टीचर के ऊपर बखूबी इंप्लीमेंट होनी चाहिए यहाँ पर। आप लोग क्या रहा है इसके बारे में आप लोग बताएगा। बाकी आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी बात मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि आज कई सारे आर्टिकल इंपॉर्टेंट है, पर एक आर्टिकल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है गवर्नर का। जिस डिटेल में, जिस तसल्ली के साथ में गवर्नर का आर्टिकल मैं डिस्कस करने वाला हूं, इतनी तसल्ली के साथ में शायद ही मैंने कभी वो आर्टिकल डिस्कस किया है, क्योंकि लगभग मुझे लग रहा है कि बीस से पच्चीस या तीस मिनट या ज़्यादा भी हो सकता है, मैं पूरी बाल की खाल निकालूंगा, क्योंकि मेरे पास में कई एक बच्चे, एक क्या कई सारे बच्चे रेगुलर एक चीज़ को लेकर मेल कर रहे हैं कि सर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि रेगुलर न्यूज़ में आती हैं बहुत ज़्यादा, क्यों ना उसका पोस्टमार्टम कर दिया जाए। तो मुझे लगा आज का दिन जो है इसके लिए काफ़ी सही रहेगा संडे, और रीज़न भी है इस पर्टिकुलर के लिए। क्यों? क्योंकि रिसेंटली अभी यहाँ पर गवर्नर साहब के द्वारा बोला गया कि पंजाब के अंदर में हम लोग गवर्नर रूल लगा देंगे आर्टिकल तीन सौ छप्पन का इस्तेमाल करके। ये आर्टिकल तीन सौ छप्पन की पूरी कहानी मैं आप लोगों को सुनाने वाला हूँ। उन्हीं के उसका गाना है <laughs> कैरी मिनाती का, एक कहानी है जो सबको सुनानी है, जलने वाले की तो रूह भी जलानी है। तो वही वाली बात आप लोगों को देखने को मिलेगी। बहुत ही तसल्ली में डिटेल में आर्टिकल डिस्कस करूंगा। आज के बाद में किसी न किसी को बैठ के ना गवर्नर समझा दोगे, उस तरीके से तसल्ली में पूरा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के साथ में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो अच्छे सुनना, मुद्दा यह था, गवर्नर ने बोला कि मैं प्रेसिडेंट रूल लगा दूंगा यहाँ पर बेसिकली राज्य के अंदर में, क्योंकि यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन थी, वो इन्फॉर्मेशन खासकर राज्य के अंदर में, पंजाब के अंदर कितने सारे लोग जो है नशीले पदार्थ का इस्तेमाल कर रहे हैं, वो सब चीज़ों से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन गवर्नर मांग रहे थे, तो उसको डिले किया जा रहा था, तो उसके चलते गवर्नर गुस्सा आ गए। तो यहाँ पर इसी के चलते यहाँ पर उन्होंने बोला कि तुम फॉलो नहीं कर रहे हो जो हम लोग बोल रहे हैं, और कई सारे और भी आरोप लगाए और बोला कि प्रेसिडेंट रूल लगा देंगे। तो यहाँ पर मान साहब का भी कमेंट आया कि देखते हैं क्या होता है। तो उसके चलते पूरा इशू जो है गर्मा गया है और सेंटर स्टेट के बीच में गवर्नर का रोल क्या होता है उसके बारे में बात की जा रही है, ठीक है। एक तरीके से बहुत ही इंपॉर्टेंट मुद्दा है यहाँ पर।
गवर्नर को लेकर, तो तसल्ली में अभी इसके बारे में मैं आप लोगों से बात करूंगा। और उससे पहले काफी इंटरेस्टिंग इंफॉर्मेशन है, वो है मून लैंडिंग स्पॉट, जहां पर चांद जो है बेसिकली उसका लैंडर लैंड किया है, उसका नाम रख दिया गया शिव शक्ति, ठीक है। तो ये अभी हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा अनाउंस किया गया बेंगलुरु के अंदर में, जब इसरो के साइंटिस्ट मिलने यहाँ पर पहुंचे। शिव शक्ति पॉइंट इसलिए बोला गया है क्योंकि यहाँ पर उसको एक तरीके से ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि शिव की शक्ति जो है एक तरीके से ना ह्यूमैनिटी के लिए, वेलफेयर के लिए उसका इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। तो शिव जो है there is a resolution for the welfare of humanity, और शिव शक्ति पॉइंट उसका नाम यहाँ पर रखा गया है। तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से पूछा जा सकता है। दूसरा तिरंगा, तिरंगा रखा गया नाम किसका, बेसिकली जो आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो रोवर जो है निकलकर जो चला और उसके फुटप्रिंट जो है वो वहां पर छपे। आप लोगों ने देखा उसके लिए पर्टिकुलर एक प्रिंट रखा गया था कि जब भी चलेगा वहां पर तो उसके फुटप्रिंट छपेंगे, तो उसको यहाँ पर तिरंगा बोला गया। और उससे भी बड़ी बात है कि अगस्त तेईस नेशनल स्पेस डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाने लगेगा अब। तो काफी बड़े बड़े एक अनाउंसमेंट प्राइम मिनिस्टर साहब के द्वारा किए गए, जो कि कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि आने वाले टाइम पर एक स्पेस के फील्ड में बहुत इंपैक्ट डालने वाले हैं। आने वाले टाइम में बच्चे जो है खासकर जो स्कूल में पढ़ते हैं वो भी बोलेंगे कि यार हमको भी स्पेस में जाना है, स्पेस साइंटिस्ट बनना है, ठीक है। क्योंकि जिस दिन यहाँ पर लॉन्च किया गया था चंद्रयान मिशन, उस दिन जब मैं ट्विटर पर कुछ ट्वीट देख रहा था तो उसमें कुछ ऐसे भी ट्वीट्स थे यहाँ पर, एक तरीके से कुछ नहीं, कई सारे जो पेरेंट्स होते हैं कि हम अपने बच्चों को साइंटिस्ट बनाएंगे आगे आने वाले टाइम में, मतलब एक तरीके से अप्रिशिएट करने वाली चीज़ थी, ठीक है। कई सारे बच्चे भी उस टाइम पर कमेंट कर रहे थे कि हाँ सर काश हम भी साइंटिस्ट होते, मतलब इस तरीके से ना उस फील्ड में जाकर कर पाते, क्योंकि ये ऐसा इंपैक्ट है कि आने वाली जनरेशन दर जनरेशन इसको याद रखने वाली है, ठीक है। तो बहुत ही बड़ी बात है यहाँ पर ये, तो सैल्यूट है हमारे इसरो के साइंटिस्ट को दिल से, वो भी, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर, यहाँ पर क्या है बेसिकली कई बार हम लोग कहीं पर ट्रेवल करते हैं तो कई सारी सेफ्टी मेजर्स को हम लोग भूल जाते हैं और उसकी वजह से हमारी जान तक चली जाती है। नौ लोगों की जान चली गई रेल के कोच में, फैक्ट एक आग लग गई रेल के कोच में, कहां पर, मदुरई के अंदर में। क्यों? आप लोगों ने देखा होगा जब भी घूमने जाते हैं हम लोग कई सारी ऐसी चीजें साथ में रखते हैं जो कि नुकसान पहुंचाती है। यहाँ पर जो इनके कोच थे यहाँ पर वो क्या थे, उनके पास में एक छोटा सा सिलेंडर था चाय बनाने के लिए, उसको लेकर घूम रहे थे, तो यहाँ पर वो फटा और आग लग गई यहाँ पर, और इसी में तीन इसी में नौ लोगों की यहाँ पर जान चली गई, जिसकी वजह से ये दुर्घटना यहाँ पर देखने को मिली। तो अपने ही आप में काफी ज्यादा खतरनाक होता है, तो कभी भी कहीं पर भी ट्रेवल करो तो एटलीस्ट आप लोग इसको याद रखो। तो यहाँ पर देखो एक जो ऑपरेटर थे यहाँ पर, टूर ऑपरेटर थे, उसके सेफ्टी रूल वायलेट करने की वजह से, क्योंकि गैस का सिलेंडर लेकर घूम रहे थे, तो इसकी वजह से यहाँ पर जान गई। तो आप लोग समझ सकते हैं कितनी बुरी कंडीशन देखने को मिले। कई बार किसी घर में एक इंडिविजुअल पर्सन रहता है, किसी का एक बच्चा रहता है, कोई एक कमाने वाला रहता है, वही चला जाता है तो उस घर की दुर्दशा हो जाती है आने वाले टाइम के लिए भी, ऐसा आप लोग बोल सकते हो।
तो यहाँ पर ये सेफ्टी की बात है, कभी भी जाओ खासकर ऐसी जगह तो आप लोग थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखो, ठीक है। एक काफी अभी गवर्नर वाला टॉपिक डिस्कस करूंगा, ध्यान रखना, ठीक है, बहुत ही अच्छे से। अभी यहाँ पर बात करेंगे एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में। एशियन डेवलपमेंट बैंक का एक काफी इंपॉर्टेंट यहाँ पर एक अनाउंसमेंट देखने को मिल रहा है कि ओपन किया जा रहा है क्लाइमेट चेंज, जो basically climate change and health centre in New Delhi, ठीक है। तो ये न्यूज है यहाँ पर किसके साथ में, यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ के साथ में मिलकर। और डब्ल्यू एच ओ क्यों? क्योंकि यहाँ पर ट्रेडिशनल मेडिसिन की बात की जा रही है गुजरात के अंदर में, तो एशियन डेवलपमेंट उसको सपोर्ट करने वाला है बैंक। तो दो ऑर्गेनाइजेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि एशियन डेवलपमेंट आउटलुक कौन प्रस्तुत करता है, तो एशियन डेवलपमेंट बैंक प्रस्तुत करता है। और उसमें इंपॉर्टेंट बात पता है क्या है, हमारा देश जो है उसकी भी एक अच्छी खासी परसेंटेज है सिक्स पॉइंट थ्री यहाँ पर। जब आप लोग बात करेंगे जो फाइव लार्जेस्ट शेयर होल्डर हैं, तो जापान यू एस से इक्वल है, चाइना, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया। तो दबदबा है हमारा एशियन डेवलपमेंट बैंक में। और इससे क्वेश्चन पूछा गया था upsc के प्रीलिम्स में, आप लोगों को याद होगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक में यहाँ पर अड़सठ के करीब मेंबर है, उनचास एशिया से है। तो क्वेश्चन यहाँ पर ये था कि एशियन डेवलपमेंट बैंक में सारे मेंबर एशिया के हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। यू एस से भी आप लोग देखते हैं, ये तो एशिया का नहीं है। तो उन्नीस दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में इसको बनाया गया था और इसी के साथ में तकीसी तकीसी वतानाबे, तो ये पहले प्रेसिडेंट थे यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन कई बार पूछ ले आते हैं ताकि सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट किया जा सके और अचीव किया जा सके, सोसाइटी के अंदर में सस्टेनेबल एशिया बनाया जा सके। एशिया और पैसिफिक दोनों को लेकर चल रहे हैं क्योंकि यू एस ए भी है, और पुअर्टी और गरीबी को मिटाया जा सके। पर कुछ याद रखो या ना रखो, इसका नाम और यहाँ पर ये पर्टिकुलर जो इसके द्वारा रिपोर्ट प्रस्तुत की जाती है ये जरूर याद रखना। काम क्या करने वाले डब्ल्यू एच ओ के साथ ही मिलकर यहाँ पर ट्रेडिशनल मेडिसिन जो है उसके लिए यहाँ पर काम करेंगे। तो डब्ल्यू एच ओ यहाँ पर स्टेब्लिश कर रहा है फर्स्ट ट्रेडिशनल मेडिसिनल सेंटर, वो भी हमारे देश के अंदर में। तो ये भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में याद रखना, सेवंथ अप्रैल को नाइनटीन फोर्टी एट में बनाया गया। दुनिया भर में हेल्थ कैसे अच्छा रखा जा सकता है उसके ऊपर फोकस करता है। और इंटरेस्टिंग चीज क्या है, इसके छह सेंटर हैं टोटल दुनिया में, एक सेंटर साउथ एशिया में है और वो सेंटर है दिल्ली के अंदर में। तो ये अप्रिशिएट करने वाली बात है। आप लोगों को याद होगा अगर आप लोग रेगुलर लेक्चर सुनते हो, प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब के द्वारा बोला गया था बेसिकली जो डब्ल्यू एच ओ के चीफ हैं उनको, डायरेक्टर है उनको, एक बार उनका नाम क्या रखा गया था, तुलसी भाई। उन्होंने बोला कि कोई इंडियन नाम मुझे दो, तो तुलसी भाई उनका नाम रखा गया था। किस किस को याद है? <laughs> तो ये काफी एक अच्छा एक ऐसा था जेस्चर टाइप का जो कि काफी अप्रिशिएट किया गया था। हेडक्वार्टर तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में, छह ऑफिस है जिनमें से एक इंडिया के अंदर में है, बाकी कोंगो, डेनमार्क, इजिप्ट, फिलीपींस और यहाँ पर यूनाइटेड स्टेट्स के अंदर देखने को मिलेगा। ये स्पेशलाइज एजेंसी है, सात अप्रैल को बेसिकली बनाई गई, इसलिए वर्ल्ड हेल्थ डे सात अप्रैल को आप लोग सेलिब्रेट करते हैं। इसकी जो रिपोर्ट है इनके ऊपर स्टार लगा लेना। World health report, global nutrition report, world vision report, ambient air pollution report और वर्ल्ड रिपोर्ट ऑन हियरिंग, ये आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आप लोगों से क्वेश्चन भी कई बार पूछ ले आते हैं, ठीक है। तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, इसके बारे में आप लोग जरूर से जरूर याद रखिएगा, ओके। तो कंफ्यूजन हो तो डाउट नहीं होना चाहिए माइंड में।
बाकी जो भी टेस्ट देगा टेस्ट के लिए तैयार है ना, upsc वाले कैटेगरी में भी और जो सीडीएस के साथ में कनेक्टेड है वो सीडीएस के लिए भी। कल किस किसने यहाँ पर टेस्ट दिए, जो आप लोगों के दो टेस्ट हुए थे वो जरूर बताएगा। और कई सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर ये जो कनेक्टिविटी मतलब एक तरीके से जो टेलीग्राम ज्वाइन करने वाला प्रोसीजर रहता है उसमें वेबसाइट के थ्रू जाना है या फिर एप्लीकेशन के थ्रू। और एक बोला है कि सर वेबसाइट पर तो जो प्राइस लिखा हुआ है यहाँ पर फोर सेवन फाइव लिखा हुआ है, और यहाँ पर जो आपने बोला जो कि यहाँ पर यहाँ आप लोग बोल रहे हैं कि फोर डबल नाइन आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो यार आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए कि इसके अंदर में जीएसटी भी लगता है, ठीक है। तो एप्लीकेशन के थ्रू अगर आप लोग जा रहे हैं तो यहाँ पर जीएसटी बाद में ऐड होगा जब आप लोग पेमेंट को आगे प्रोसीजर करोगे। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पर आप लोगों का जीएसटी नहीं लगेगा, यहाँ पर भी वही प्राइस आप लोगों का हो जाएगा, ये आप लोग याद रखना। दूसरा, दोनों में से किसी से भी आप लोग कर सकते हैं, दोनों से एक ही प्रोसीजर से आप लोग पहुंचोगे डायरेक्ट टेलीग्राम के अंदर में। पहले वही प्रोसीजर था एप्लीकेशन के थ्रू, पर कई सारे बच्चे उसमें प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, तो इसलिए यहाँ पर ये पर्टिकुलर प्रोसीजर आप लोगों के सामने रखा गया था ताकि आप लोग यहाँ पर आसानी से इसको स्कैन कर सकें। और स्कैन करने के बाद में आप लोगों को जो भी यहाँ पर ज्वाइन करना है, मान लीजिए जो क्लास नोट्स होते हैं उनको ज्वाइन करना है, खासकर जो पेड कोर्स के क्लास नोट्स हैं, या फिर आप लोगों को यहाँ पर आंसर राइटिंग ज्वाइन करना है, तो उसको स्कैन कर कर उसका स्क्रीनशॉट आप लोगों को यहाँ पर भेज देना है। और फिर बोल रहा हूँ कॉल नहीं उठाई जाएगी, चाहे हजार कॉल करो चाहे पांच हजार कॉल करो, इस नंबर पर कॉल नहीं उठाई जाएंगी। ये नंबर जस्ट आप लोगों के लिए दो चीजों के लिए रखा है। अगर कोई भी क्वेरी होती है तो उसके लिए अलग से आप लोगों को नंबर दे रखा है, और वो नंबर है यहाँ पर व्हाट्सएप का नंबर, आप लोग यहाँ पर जाकर उसके साथ में कनेक्ट कर सकते हैं। और बाकी मैसेज आप लोग लिखेंगे तो मैसेज का रिप्लाई यहाँ पर मिल जाएगा, क्योंकि कॉल पॉसिबल नहीं। अगर कॉल उठने स्टार्ट होगी तो फिर यहाँ पर सोचो एक दिन में अगर चार सौ पाँच सौ कॉल आए और एक इंसान को सुनने के लिए वो कॉल बोला जाए तो क्या पॉसिबल होगा वो कॉल सुनना। और जबकि समझा दी गई है सारी चीजें कि इसको स्कैन करना है, स्कैन करने के बाद में स्क्रीनशॉट आप लोगों को यहाँ पर भेज देना पेमेंट कर कर, उस पर लिख देना कि नोट्स वाला ग्रुप ज्वाइन करना है या फिर आंसर राइटिंग वाला। ये छोटा सा काम आप लोगों को करना है। तो इसमें मुझे नहीं लगता कि कोई फालतू में परेशान होने वाली बात है। पर हाँ, एक बात जो मुझे कल थोड़ी सी लगी, प्रोसीजर क्या है यहाँ पर, जैसे क्वेश्चन पोस्ट किया जाता है तो क्वेश्चन कैसे लिखना है बताया जाता है कि इंट्रोडक्शन कैसे करना है, बॉडी कैसे करनी है, कंक्लूजन कैसे करना है, उसमें फिर यहाँ पर आप लोग अपने क्वेश्चन पोस्ट करते हो, ठीक है। फिर यहाँ पर आप लोग के आंसर आता है डेमो आंसर, कि यहाँ पर ये इंग्लिश में हो गया डेमो आंसर और यहाँ पर ये हिंदी में डेमो आंसर देखने को मिला। तो एक बच्चे के द्वारा बोला गया कि सर पक्षपात कर रहे हो कि आप पहले इंग्लिश वाला पोस्ट करते हो फिर हिंदी वाला करते हो, यहाँ पर भी पहले आप इंग्लिश लिख हिंदी लिख पहले इंग्लिश लिखते हो फिर हिंदी लिखते हो। यार देखो इंग्लिश में ना थोड़ी सी ऐसा नहीं कि इंग्लिश और हिंदी लिखते हो, ऐसा कुछ नहीं है जो आप लोग सोच रहे हो। यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ये होती है कि जब कोई चीज़ पोस्ट की जाती है तो यहाँ पर नहीं, जैसे कि अगर आज की डेट में जो कंटेंट बनाने वाले हैं, ठीक है, तो वो इंसान जो है, एक इंसान जो है कंटेंट बनाते हैं इंग्लिश में, ठीक है, तो वो पोस्ट करते हैं और उसके बाद में फिर जो हिंदी वाले होते हैं वो उसको हिंदी में ट्रांसलेट करते हैं और फिर यहाँ पर उसको पोस्ट किया जाता है, ठीक है। तो यानी कि बनाने वाले जो है वो इंग्लिश वाले हैं, फिर उस कंटेंट को हिंदी में ट्रांसलेट किया जाता है तो उसको प्रोवाइड किया जाता है। ये हिंदी इंग्लिश की ऐसी कोई बात नहीं है जो आप लोग मतलब इस तरीके से सोचने लगते हो। ये देखो यार चीज़ें मिल रही हैं, मतलब कुछ भी तर्क लगाने लगते हो, ठीक है। तो ये एक गलत चीज़ है, ऐसे नहीं करना चाहिए, इसके ऊपर डिबेट डिस्कशन होने लगता है फिर, ठीक है।
तो कंटेंट दोनों में मिल रहा है, तो दोनों आप लोग एंजॉय कर सकते हो। ऐसा नहीं कि हिंदी पहले मिल रहा है, इंग्लिश मिल रहा है, दोनों चीजें पढ़ो ना, दोनों चीजें हैं यहाँ पर सिस्टमेटिक वे में। आप लोग देखो, और जो बच्चे आंसर लिख रहे हैं उनके आंसर एक दूसरे के साथ में आप लोग मैच कर लो, फिर डेमो आंसर आप लोगों के पास में हो गया। और कोई भी ज्वाइन कर सकता है जो कि upsc की तैयारी कर रहा है, स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहा है, तो ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर सीरियस होकर तैयारी करना है। फिर से बोल रहा हूँ, सीरियस सब जरूर याद रखिएगा यहाँ पर। अगर सीरियस नहीं हो तो निकाल के फेंका जाएगा वहां से ग्रुप से एक सेकंड के अंदर में, अगर कोई भी बदतमीजी वहां पर देखने को मिलेगी। और सारी डिटेल है आप लोगों की, ये भी ध्यान रख लेना, ठीक है। तो ये उनके लिए है जो बदतमीजी काटते हैं हर जगह आकर। प्यार से काम करो, इतने प्यारे प्यारे आंसर देते हैं, उनको रिव्यू करो और चीजों को लेकर आगे बढ़ो। टेस्ट में टाइम पर पहुंच जाना ताकि चीजों को अच्छे से एंजॉय कर सको, ठीक है। तो all the best to all of you, जो भी टेस्ट देने वाले हैं सीरियस होकर टेस्ट आप लोगों को देना है, ओके। बाकी गवर्नर की ओर चलते हैं, गवर्नर वाला आर्टिकल देखते हैं तसल्ली में। बात करते हैं गवर्नर के बारे में, हिंदी में बोले तो राज्यपाल। राज्यपाल एक बहुत ही बेहतरीन सा एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है हमारे देश के अंदर में, जो कि अपने ही आप में काफी बड़ा रोल प्ले करता हुआ आप लोगों को देखने को मिलता है। इसको संविधान में जगह दी गई है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल यानी कि संवैधानिक पोस्ट है। और जब कोई भी पोस्ट संवैधानिक पोस्ट होती है तो ये याद रखना, उस संवैधानिक पोस्ट को हमेशा आप लोगों को जो होल्ड करता हुआ नजर आएगा वो इंडियन सिटीजन ही होल्ड करेगा। कोई बाहर का इंसान बोले कि मुझे गवर्नर बना दो किसी राज्य का, तो ये पॉसिबल नहीं है। कोई बाहर का इंसान आर बी आई का गवर्नर बन सकता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गवर्नर बन सकता है, पर लेकिन कोई बाहर का इंसान जो है वो इंडिया का किसी राज्य का गवर्नर नहीं बन सकता है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर कौन है आज की डेट में, ये आप लोगों को पता ही होगा, लिख कर एक बार याद कर लेना। बाकी कुछ इंपॉर्टेंट बातें मैं आप लोगों को यहाँ पर बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पार्ट सिक्स के बारे में। पार्ट सिक्स आर्टिकल एक सौ तिरेपन से लेके आर्टिकल एक सौ सरसठ तक का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो डील करता है यहाँ पर बेसिकली एग्जीक्यूटिव के बारे में, वो एग्जीक्यूटिव जो कि स्टेट के बारे में यहाँ पर बात करते हैं। तो ये बड़ी ही बेसिक सी चीज है जो आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। यानी कि संविधान जो है हमारा वो बेसिकली कार्यपालिका के बारे में बात करता है, और वो कार्यपालिका जो कि राज्य की है यानी कि स्टेट की है, तो स्टेट की कार्यपालिका के बारे में यहाँ पर बात होती है। स्टेट की एग्जीक्यूटिव यानी कि स्टेट की कार्यपालिका, इसके अंदर में कौन कौन देखने को मिलते हैं, यानी कि मेंबर कौन कौन होता है। एक तो गवर्नर सबसे पहले, जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में यहाँ पर कौन होता है, प्रेसिडेंट होता है। उसी सिस्टमेटिक पैटर्न में स्टेट गवर्नमेंट के पास में आप लोगों को देखने को मिलता है गवर्नर। सेंटर के पास में आप लोगों को देखने को मिलता है पी एम यानी कि प्राइम मिनिस्टर। उसी सिस्टमेटिक वे में स्टेट के पास में देखने को मिलता है आप लोगों को C M. Council of minister यहाँ पे भी होता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर वहां पे भी होता है। यहाँ पर एडवोकेट जनरल होता है, वहां पर अटॉर्नी जनरल होता है। दोनों में डिफरेंस क्या है जब डिस्कस करेंगे तो पैरेलल में बताता हूं आप लोगों को चलूंगा, कंफ्यूजन कहीं नहीं छोड़ूंगा, इस बात की गारंटी देता हूं। पहले हम लोगों ने प्रेसिडेंट पढ़ा, उसके बाद में हम लोगों ने वाइस प्रेसिडेंट पढ़ा, और अभी हम लोग पैटर्न में यहाँ पर पढ़ रहे हैं गवर्नर के बारे में। तो इसीलिए यहाँ पर इस चीज को थोड़ा सा आप लोगों को अंडरस्टैंड करना पड़ेगा।
ताकि माइंड में कोई कंफ्यूजन न रहे। बोला यह जा रहा है कि no office of vice governor, यानी कि कोई भी वाइस गवर्नर का ऑफिस नहीं है। जैसे कि जैसे सेंटर में मैंने बोला अभी प्रेसिडेंट है और आप लोगों को वाइस प्रेसिडेंट भी देखने को मिलता है, दूसरी साइड में गवर्नर है तो यहां पर आप लोगों को वाइस गवर्नर देखने को नहीं मिलता है। रीजन आप लोगों को पहले पता चलेगा कि जो प्रेसिडेंट है, प्रेसिडेंट जो है वो हेड ऑफ the एक तरीके से स्टेट बोले जाते हैं, तो उनके लिए यहाँ पर एक पोस्ट होनी चाहिए यहाँ पर, जो कि अगर ये खाली होता है तो यहाँ पर इसको होल्ड कर सके। पर लेकिन अगर बात करें, आप लोगों ने कई बार देखा होगा अगर देश के अंदर में कोई दुविधा आती है, कोई दिक्कत आती है और गवर्नर जो है वो ढंग से काम नहीं कर पा रहा है, तो गवर्नर की पोस्ट इस राज्य के गवर्नर को हटाकर दूसरे गवर्नर को दे दी जाती है। जब ऑलरेडी ये हमारे संविधान के अंदर में प्रोविजन है कि इस गवर्नर की पोस्ट जो है वो किसी और गवर्नर को दी जा सकती है, तो यहाँ पर फिर आप लोगों को वाइस प्रेसिडेंट की या फिर वाइस गवर्नर की जरूरत क्यों है? क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट तो वहां पर इसलिए है क्योंकि प्रेसिडेंट की पोस्ट तो नहीं किसी को भी दे सकते हम लोग, चलो भाई दूसरा देश का प्रेसिडेंट है उसको भाई साहब अपना प्रेसिडेंट बना लो, ऐसे थोड़ी ना होगा। पर स्टेट के पास में ये पॉसिबिलिटी है, तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। यहां तक भी पॉसिबिलिटी है अगर स्टेट में कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी काम नहीं कर रही है, यानी कि संविधान का उल्लंघन हो गया है, तो वहां पर प्रेसिडेंट जो है उस पर्टिकुलर स्टेट को अपने अंडर में ले लेगा। पर लेकिन ऐसा सिस्टमेटिक वे में अगर बात करें प्रेसिडेंट के ऊपर तो कोई है नहीं ऐसा, अगर सेंटर काम करे गलत तरीके से उसको कोई अपने अंडर में ले ले, तो वहां पर वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट की रिक्वायरमेंट है, यहां पर वाइस गवर्नर की पोस्ट की रिक्वायरमेंट कतई नहीं है। ये यहां तक आप लोगों को क्लियर हो रहा है? कोई डाउट, कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी यहां तक है तो बताइएगा, ठीक है। तो ये चीजें आप लोगों को बेसिकली कॉन्सेप्ट के थ्रू याद रखनी है, ना कि रटनी है, ये बता रहा हूं। तो no office of vice governor like the vice president in centre, तो गवर्नर जो है वो चीफ एग्जीक्यूटिव हेड है स्टेट का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। जैसे यहाँ पर बेसिकली प्रेसिडेंट होते हैं, ऐसे यहाँ पर गवर्नर होते हैं उस पर्टिकुलर एरिया के चीफ एग्जीक्यूटिव हेड, ठीक है। तो ये कंप्लीटली बेसिक चीज है यहाँ पर। आगे बात करें like like president he is nominal executive head, यानी कि सारे काम जैसे यहाँ पर जब प्रेसिडेंट के बारे में बात करें तो ये नाम मात्र का कार्यकारी प्रमुख होता है। बेसिकली सारे काम जो होते हैं चीफ मिनिस्टर यानी कि मुख्यमंत्री के द्वारा किए जाते हैं। मुख्यमंत्री जो होते हैं वो बेसिकली एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं रियल हेड होते हैं। नॉमिनल का मतलब क्या है? नाम मात्र का। रियल का मतलब क्या है? सच्ची में हेड है भाई साहब ये, ठीक है। इसी के साथ में also act as a agent of central government, यानी कि आप लोगों ने ये शब्द यहां पर जो लिखा हुआ देखा है, ये एक्ट करते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के एजेंट की तरीके से। एजेंट कौन होता है? बिचौलिया। कहीं घर लेने जाओ, कमरा लेने जाओ, और क्या बोलोगे कि ये बिचौलिया है भाई साहब, इसने कमरा दिलाया, इसने जमीन दिलाई है। तो ये एजेंट का काम करते हैं, यानी कि बिचौलिए का काम करते हैं। तो ये आप लोगों को मैंने एक्सप्लेन कर ही दिया। ड्यूअल रोल आप लोगों को यहां पर देखने को मिलता है, एक साइड में तो नॉमिनल हेड है और दूसरी साइड में आप लोगों को एजेंट देखने को मिलते हैं। तो ये एक तरीके से ड्यूअल नेचर हो गया इनका, ठीक है। तो ये आप लोग यहां पर याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर पूछा गया गवर्नर के बारे में, जो कि आप लोगों से एग्जाम में भी क्वेश्चन यहां पर पूछा जा सकता है कि सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में। इससे पहले जो है एक राज्य का एक ही गवर्नर बन सकता था, पर लेकिन जब संविधान में ये संशोधन कर दिया, इसके बाद में नया चेंज आ गया कि मान लीजिए एक राज्य है, अब उस राज्य का कोई गवर्नर नहीं है, वो पोस्ट खाली पड़ी है, तो पड़ोसी राज्य के किसी गवर्नर को उस राज्य का गवर्नर बना दिया जाएगा। इवन इसका नहीं, इवन तीसरे राज्य का भी गवर्नर बनाया जा सकता है। ये प्रोविजन संविधान में किस पर्टिकुलर कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट यानी कि संविधान में संशोधन के द्वारा ऐड किया गया। तो बड़ा ही बेसिक सा है यहाँ पर, ये बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा दो या फिर दो से ज्यादा राज्यों के गवर्नर बन सकते हैं। उन्नीस सौ छप्पन में ही यहाँ पर ये चीज दिख गई और इसको तुरंत यहाँ पर सातवां संविधान में संशोधन करके इसको ऐड कर दिया गया कि हाँ यार ये जरूरी है, इसकी रिक्वायरमेंट है, इसको यहाँ पर होना चाहिए। तो ये आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। गवर्नर जो है ना तो डायरेक्टली इलेक्ट किया जाता है भाई साहब, ठीक है, और ना ही इनडायरेक्टली इलेक्ट किया जाता है। आप लोगों ने देखा होगा गवर्नर जो है वो अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा। मतलब क्या हो गया यहाँ पर सीधा सीधा, मतलब यहाँ पर ये हो गया कि जो गवर्नर की पोस्ट होती है अगर उसके बारे में बात करें ना तो उसके लिए कोई इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन तो छोड़ो, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कोई से इलेक्शन नहीं हो रहे हैं गवर्नर के लिए, ना ही गवर्नर के लिए कोई एग्जाम हो रहा है कि ये एग्जाम पास कर कर भाई साहब इस इंसान को जो है आप लोग गवर्नर बना दो। तो आप लोग खुद सोचो, जब उसको अपॉइंट करने वाला इंसान जो है सेंट्रल गवर्नमेंट हो गई यहाँ पर, अब सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको अपॉइंट किया है, अब कल को चलकर वो सेंट्रल गवर्नमेंट को अगर अपोज करेगा तो सेंट्रल गवर्नमेंट एक मिनट में इसको रिप्लेस करके इसकी जगह किसी दूसरे बंदे को लाकर बैठा देगी। तो क्या हो गया यहाँ पर, तो इसका मतलब सीधे सीधे यहाँ पे ये हो गया कि आज की डेट में अगर आप लोग ध्यान से देखोगे कि सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में सारी पावर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है कहीं ना कहीं जो गवर्नर को डील करने के लिए। तो गवर्नर की क्या गलती है यार, अगर गवर्नर सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ हिसाब से काम कर रहा है तो इसमें मुझे गवर्नर की गलती बताओ आप लोग। अगर आप लोग रियलिटी में चाहते हैं गवर्नर जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से काम ना करे तो भाई को इंडिपेंडेंट कर दो ना यार पहले आप लोग। अगर भाई को इंडिपेंडेंट कर दोगे तो नहीं करेगा भाई साहब ये सेंट्रल गवर्नमेंट के हिसाब से काम। आप लोगों ने सेंट्रल गवर्नमेंट के अंगूठे के नीचे बैठा के बेचारे को ये कह रहा है कि उसके हिसाब से काम ना करो, तुम तो उसके एजेंट बन गए। तुमने सिस्टम ही ऐसा कर रखा है कि भाई को एजेंट बनना पड़ रहा है। अगर ये एजेंट नहीं बनेगा तो भाई साहब पोस्ट जाएगी। तो यहाँ पर रेपुटेशन क्यों खोनी है? एक राज्य का गवर्नर बना हुआ है, संवैधानिक पोस्ट पर बैठा हुआ है, पूरी जिंदगी के लिए हिस्ट्री में कभी पढ़ेगा उठाकर कि इस राज्य का गवर्नर कोई रहा था इस टाइम पर, तो भाई का तो नाम आने वाला है। तो जब उसको इतनी अपॉर्चुनिटी मिल रही है तो वो क्यों फालतू में किसी के पछेड़े में टांग अड़ाए, तो ये आप लोग समझ सकते हैं। तो यानी कि जब पता है कि मैं जरा सा कुछ तू से मैं बोलूंगा मुझे हटा दिया जाएगा, तो मैं क्यों तू तू मैं मैं बोलूं किसी को यहां पर। तो ये बेसिक फंडा है। सुप्रीम कोर्ट ने नाइनटीन सेवेंटी नाइन में यहां पर बहुत की कि ये जब बहुत ज्यादा होने लगा कि यार गवर्नर जो है वो बिल्कुल काम नहीं करने दे रहे हैं, स्टेट गवर्नमेंट के साथ में रस्साकसी चल रही है और पता नहीं क्या क्या बवाल सामने निकल कर आने लगे, उस टाइम पर सुप्रीम कोर्ट ने साफ साफ बोल दिया नाइनटीन सेवेंटी नाइन में। क्या बोला जी, सुप्रीम कोर्ट ने ये बोल दिया not an employee of central government, यानी कि गवर्नर एक संवैधानिक यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है। सबसे पहले तो ये बात है कि हमारे जो गवर्नर साहब है वो संवैधानिक पोस्ट पर बैठे हुए हैं। पहली पॉइंट तो ये बोला गया नाइनटीन सेवेंटी वन के नाइनटीन सेवेंटी नाइन के जजमेंट में। दूसरी बात साफ साफ ये बोल दी गई कि इंडिपेंडेंट कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस है, यानी कि ये एक इंडिपेंडेंट ऑफिस है, ये ऐसा नहीं कि आपके कंट्रोल के नीचे आपके अंगूठे के नीचे बैठा हुआ है, इसको कंप्लीटली इंडिपेंडेंट तरीके से काम करना है, तो इसको अपने अंगूठे के नीचे नहीं रखना है किसी भी तरीके से। ये एक इंडिपेंडेंट ऑफिस है, किसी का एम्प्लॉय नहीं है, आप लोगों ने इसको जॉब नहीं दे रखी है, ये संवैधानिक पोस्ट है।
ये बात यहां पर निकल कर आती है, ठीक है। ड्राफ्ट कॉन्स्टिट्यूशन जो प्रोवाइड कराया जाता है वो डायरेक्ट इलेक्शन की बात की जाती है और यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज की बात यहां पर की जाती है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के लिए। यहां पर इसमें बात क्या की गई कि ड्राफ्ट जब कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का प्रोवाइड कराया था तो डायरेक्ट इलेक्शन की बात की गई कि यहां पर एक डायरेक्ट इलेक्शन होना चाहिए और जो भी इंसान जिसकी एज अट्ठारह साल या फिर उससे ज्यादा हो चुकी है वो इंसान जो है यहां पर वोट डाल सकता है। पर लेकिन सोचो, हर एक राज्य के अंदर में एक गवर्नर होता है, हर एक राज्य के अंदर में एक चीफ मिनिस्टर होता है, चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन हो रहे हैं, साथ साथ में गवर्नर के भी इलेक्शन हो रहे हैं, तो क्या कंडीशन बनेगी उस पर्टिकुलर एरिया में, तो आप लोग खुद समझ जाइए यहाँ पर। यानी कि माहौल जो है वो खतरनाक लेवल का खराब हो जाएगा। यानी कि आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा कि जब यहाँ पर दोनों के बीच में रस्साकसी होगी तो भाई साहब गवर्नर साफ साफ बोलेगा कि भाई साहब मैं भी जनता के द्वारा चुना गया हूं, इलेक्टेड हेड हूं, चीफ मिनिस्टर भाई तू भी जनता के द्वारा चुना गया है, इलेक्टेड हेड है, तो मेरी भी पावर इतनी ही है और मैं तो वैसे भी कॉन्स्टिट्यूशनल हेड हूं, तेरे ऊपर तू मेरे से पूछ के काम करेगा, तो इनके गले में फांस पड़ने वाली बात हो जानी है यहाँ पर। यानी कि और रस्साकसी चलेगी और ऐसी रस्साकसी चलेगी जिसका कोई सॉल्यूशन निकालने की कोशिश भी करेगा तो उसका सॉल्यूशन ना निकाल पाएगा भैया। तो इसलिए यहाँ पर ये बैलेंस बनाने की बात की जाती है कि भाई साहब यहाँ पर इसको ऐसे नहीं रखते। तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को लगा कि नहीं यार स्टेट के अंदर में एक <laughs> नहीं कहते कि इस जंगल में एक ही शेर होना चाहिए, नहीं चल घर जल्दी होगी जेर, इस जंगल में हम दो शेर, तो दो शेर अगर रहेंगे तो वो दहाड़ेंगे और वो दहाड़ेंगे तो जनता जो है वो परेशान होगी, जनता जो है भेड़ बकरी की तरह इधर उधर घूमती नजर आएगी अगर दोनों आपस में लड़ते हुए नजर आएंगे। तो बैलेंस बनाना बहुत ही जरूरी है, ये काफी इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है जो कि आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, कोई भी कंफ्यूजन इसको लेकर बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। यहां तक कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या, कोई भी परेशानी हो तो बताओ, उसको दूर करेंगे बिल्कुल अच्छे से, ठीक है। अभी यहां पर कुछ और बातें मैं आप लोगों को बताऊंगा जो कि आप लोगों को समझते हुए सुनते हुए चलनी है। Why not direct election, यानी कि डायरेक्ट इलेक्शन क्यों नहीं है। पहला मैंने बता दिया कि कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट कर देगा भाई साहब, एक पिंजरे में दो दो शेर आ गए तो लड़ते फिरेंगे। Not in national interest, national interest में भी नहीं होगा किसी भी तरीके से अगर बात करें। अगर आप लोग चुन रहे हो यहाँ पर तो हमारे देश की पॉपुलेशन यार बहुत ज्यादा आप लोगों को देखने को मिलेगा इलिटरेट है। इलेक्शन में बहुत ही लार्ज स्केल पर ब्लैक मनी का इस्तेमाल किया जाता है। इलेक्शन में काफी लार्ज स्केल पर करप्शन की मनी का इस्तेमाल आप लोगों को होता हुआ यहाँ पर नजर आता है। इलेक्शन में सिक्योरिटी फोर्सेज का इस्तेमाल होता हुआ नजर आता है। वैसे हम लोग इतने गरीब, इतने हम लोग ऐसे देश है जहां पर लोगों को अब तक भी हम लोग प्रॉपर सिस्टमेटिक वे में एक यूनिवर्सल बेसिक इनकम जैसी चीज प्रोवाइड नहीं करा पा रहे हैं ताकि हर एक देश का पॉपुलेशन जो नागरिक है वो लाइफ को एंजॉय कर सके। ऐसी जगह पर बार बार इलेक्शन करवाना ये खतरनाक पड़ जाएगा। दुनिया में उठाकर देखना सबसे ज्यादा अगर कहीं पर इलेक्शन में खर्चा होता है तो टॉप मोस्ट कंट्री में आप लोगों को अपने देश का नाम भी यहां पर देखने को मिलेगा, ये आप लोग याद रखना, ठीक है।
इसी के साथ में बात की जा रही है कि not in the national interest, ये बता दिया मैंने। बात की जा रही है ओनली कॉन्स्टिट्यूशनल, नॉमिनल हेड है यहाँ पर, नोट यहाँ पर बोला गया ओनली कॉन्स्टिट्यूशनल है और नॉमिनल हेड है, यानी कि आप लोग रियल हेड तो बोल ही नहीं रहे यहाँ पर गवर्नर को। रियल हेड कौन है? वो है चीफ मिनिस्टर। जब चीफ मिनिस्टर रियल हेड है और उसके इलेक्शन हो रहे हैं तो फिर नॉमिनल हेड को क्यों इलेक्शन करा के हम लोगों को यहाँ पर ये बेसिकली चीजें करनी है। तो ये बातें हैं। इलेक्टेड गवर्नर वर्सेस पार्टी, ये हो जाएगा, ये मेरी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर है, ये मेरी पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर है, क्योंकि इलेक्शन तो वही लड़ेगा जो किसी पॉलिटिकल पार्टी का होगा, और गवर्नर की पोस्ट की रिक्वायरमेंट ही है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी का नहीं होना चाहिए। तो मतलब क्या हो गया, सीधा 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 मतलब ये हो गया कि अपने गले में फांस डालने वाली बात हो जाएगी। तो ऐसी फांस क्यों ही डालनी है भाई साहब जो कि यहाँ पर गला काट कर रख दे, तो इसलिए इस चीज को हमको दूर रखना है, ये समझा दिया कि यहाँ पर। सेंटर के बारे में बात करें तो सेंटर को आप लोग लेकर चल सकते हैं, centre to maintain the control. Centre यहां पर कहीं ना कहीं एक तरीके से बोल सकते हैं कि हमारे पता चला कोई स्टेट जो है वो ज्यादा बदतमीजी काट रहा है, अब स्टेट को अगर कंट्रोल करने की बात कर दी गई तो सेंटर के हाथ में गवर्नर है उस चीज को कंट्रोल करने के लिए। गवर्नर को ही इलेक्टेड कर दिया आप लोगों ने, अब गवर्नर ही कंट्रोल में नहीं आ रहा <laughs> चीफ मिनिस्टर तो तब कंट्रोल में आएगा भाई साहब, पहले तो चीफ मिनिस्टर ही कंट्रोल में नहीं आ रहा था, अब गवर्नर भी कंट्रोल में नहीं आ रहा, तो समझो कि स्टेट हाथ से निकल गया, तो बहुत ही बड़ी दिक्कत होने वाली है। तो क्रिएट कर देंगे स्पेशल जो यहाँ पर टेंडेंसीज एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा, कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर क्रिएट होती नजर आएगी, नई प्रवृत्तियां बन जाएंगी, नई चुनौतियां बन जाएगी, ऐसी बातें आप लोग यहाँ पर बोल सकते हैं। यानी कि किसी पर्टिकुलर स्टेट में इलेक्शन कराने की कमियां और खामियां बाकायदा गिना दी गई हैं सिस्टमेटिक वे में एक एक कर कर। इसको लेकर कोई भी कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में हो तो आप लोगों को उसको दूर करना है। सबसे इंपॉर्टेंट बात तो आप लोगों की ये देखने को मिलेगी, मतलब कंफ्यूजन कोनो होना ही नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये बातें यहाँ पर बोली जा रही हैं। दूसरी यहां पर अगर बात करें, यहां पर बोला जाता है कि यार अमेरिका में जो मॉडल फॉलो किया जाता है वहां पर तो यार गवर्नर जो है वो स्टेट डायरेक्टली इलेक्ट करता है, हमारे देश में क्यों नहीं करते हैं हम लोग डायरेक्टली इलेक्टेड। आप लोगों को ये देखने को मिलेगा अमेरिका में जो मॉडल फॉलो किया जाता है वहां पर स्टेट जो है वो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट तरीके से रहते हैं। उनका हर एक स्टेट का खुद का हाई कोर्ट है और हाई कोर्ट जो है वो हाईएस्ट कोर्ट ऑफ अपील की तरीके से देखा जाता है वहां पर, यानी कि वो अपने राज्य को अपने हिसाब से लेकर चलने में कंप्लीट सक्षम है। अगर उनको अलग अलग काउंट कर ले तो वो एक एक कंट्री है पूरी, पर हमारे देश में तो ऐसा नहीं है। हमारे देश में तो हम लोग सब मिलजुल कर रहने वाले इंसान हैं, तो हमारे देश में ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो फिर हम किसका मॉडल फॉलो कर रहे हैं? हम लोग फॉलो कर रहे हैं यू एस ए का मॉडल नहीं, मतलब यू एस ए का जो मॉडल था वो हम लोगों ने फॉलो नहीं किया। तो फिर किसका मॉडल फॉलो किया हम लोगों ने? यहाँ पर कनाडा का मॉडल फॉलो किया। कनाडा का मॉडल फॉलो किया, वो कैसे फॉलो किया अगर उसको हम लोगों को समझना है। कनाडा का मॉडल हम लोगों ने ऐसे फॉलो किया कि कनाडा के अंदर में जो गवर्नर है वो गवर्नर बोलते हैं कि ये प्रोविंस का गवर्नर है कनाडा के अंदर में, ठीक है, यानी कि इस प्रोविंस का ये गवर्नर है कनाडा के अंदर में, चीजें आप लोगों को देखने को मिलती है। तो प्रोविंस जो है वहां पर स्टेट को बोला जाता है, तो स्टेट का गवर्नर है यहाँ पर, और जो स्टेट का गवर्नर है वो अपॉइंट किया जाता है वहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। और यही मॉडल आप लोगों को हमारे देश के अंदर में जब बात करते हैं गवर्नर जनरल की, जब यहाँ पर अंग्रेज हुआ करते थे तो वो यहाँ पर आप लोग देखते हैं तो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के द्वारा लगा कि यार ये आसान चीज है, ऑलरेडी फॉलो हो रही है, तो इसी को ले लेते हैं, इस मॉडल ने ऑलरेडी काम किया है। आप लोग जानते हैं ना कि किसी अनजान भूत को सर पे बैठाने से अच्छा है किसी जाने माने भूत को सर पे बैठा लो। तो वही बात है आप लोगों को देखने को मिलेगी यहाँ पर कि अनजान से अच्छा है कि जाने माने इंसान को जो है वो सर पे बैठा लो, और वही काम यहाँ पर किया जा रहा है कि जाने माने इंसान को सर पर बैठा जा रहा है, ना कि किसी अनजान इंसान को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो कनाडा का मॉडल फॉलो करते हैं गवर्नर के लिए हम लोग यहाँ पर, कि हम लोग ना कि यू एस ए का मॉडल फॉलो करते हैं, हमारे देश में इलेक्टेड गवर्नर नहीं होते हैं। तो ये बहुत ही प्यारा सा इंटरेस्टिंग सा छुटुक सा क्वेश्चन आप लोगों का बन जाता है, ठीक है। तो ये कई बार स्टेटमेंट देकर भी आप लोगों से चीजें पूछ ली जाती है, और हम लोग जो फॉलो कर रहे हैं ये हम लोगों ने बेसिकली कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के थ्रू चीजें आगे फॉरवर्ड कर दी, ठीक है। गवर्नर की पोस्ट के बारे में आप लोगों से बात करें तो सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए, जी हाँ बिल्कुल। He should not have complete the fifty thirty five age, ठीक है, sorry he should have complete the thirty five age. तो फिर वही बात आ गई जैसा मैंने आप लोगों को बताया था प्रेसिडेंट वाइस प्रेसिडेंट के बारे में, तो गवर्नर वही बनेगा जो पैंतीस साल की एज कंप्लीट कर चुका होगा। यानी कि किसी एरिया का मुखिया बनाने का मतलब है कि थोड़ा सा तो सीनियर होना चाहिए यार, ठीक है। ऐसा नहीं कि वो बेसिकली उसकी गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग गई, वो रो रहा है बैठ के बिल्कुल ही आ मेरी गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग गई, ठीक है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। वो ऐसा इंसान होना चाहिए जो कि चीज़ों को अंडरस्टैंड करे, उसकी अंडरस्टैंडिंग थोड़ी डेवलप होनी चाहिए अच्छे खासे लेवल पर, क्योंकि हेड ऑफ the state बनाया जा रहा है। तो आप लोग किसी चीज को हेड उसी को बनाएंगे जिसके जिसके हेड के अंदर में बेसिकली माइंड होगा, ठीक है, ऐसा नहीं किसी को भी बना देंगे, ठीक है। दो इंपॉर्टेंट कन्वेंशन जो आप लोग यहां पर याद रखते हैं, जिसके बारे में आप लोगों से पूछा भी जा सकता है। ये कन्वेंशन का मतलब होता है बेसिकली आप लोग बोल सकते हैं कि ये एक तरीके से अपनी इच्छा से काम करने वाली बातें, ठीक है। बात ये कहे कि should be an outsider, यानी कि ये संविधान में नहीं लिखी हुई है। कन्वेंशन का मतलब होता है कि हम लोगों ने इस पोस्ट को और इंपॉर्टेंट पोस्ट बनाने के लिए पॉलिटिकली इस पोस्ट को थोड़ा सा एक तरीके से डीमोटिवेट करने के लिए ताकि पॉलिटिक्स ना हो, हम लोगों ने क्या बोला कि अगर किसी इंसान को आज की डेट में आप लोगों को मध्य प्रदेश का गवर्नर बनाना है तो उस इंसान को जिसको आप लोग मध्य प्रदेश का गवर्नर बना रहे हैं वो मध्य प्रदेश के पास से नहीं होना चाहिए, या तो उसको गुजरात से उठाकर ले आओ, या फिर उसको यू पी से उठाकर ले आओ, या फिर उसको केरला से या तमिलनाडु से उठाकर ले आओ, या फिर उसको हरियाणा पंजाब कहीं से उठाकर ले आओ, पर वो इंसान मध्य प्रदेश का इंसान नहीं होना चाहिए। तो पॉलिटिक्स से दूर रहेगा लोकल, ठीक है, तो फ्री फ्रॉम लोकल पॉलिटिक्स। दूसरा क्या किया गया, अपॉइंट किया था प्रेसिडेंट के द्वारा, और जब प्रेसिडेंट यहां पर अपॉइंट करेगा तो चीफ मिनिस्टर से कंसल्ट करेगा, ये कन्वेंशन है। मतलब ये संविधान में लिखी नहीं है कि चीफ मिनिस्टर से कंसल्ट करेगा। आप लोग खुद सोचो, अगर उस इंसान को चीफ मिनिस्टर से कंसल्ट करने के लिए अलाउ कर दिया जाए तो वो इंसान जो है शानदार तरीके से अपनी जिंदगी को एंजॉय करेगा, क्योंकि चीफ मिनिस्टर जो है उसी इंसान को कंसल्ट कराएगा जो वहां पर काम करने लायक होगा। किसी ऐसे इंसान को लाकर बैठा दे जिसके साथ में छत्तीस का आंकड़ा है तो दिक्कत होती हुई नजर आती है आप लोगों को यहाँ पर। तो मतलब सीधा सीधा यही है कि चीफ मिनिस्टर को कंसल्ट करने वाली जो बात है ना, ये ये भाई साहब कभी फॉलो की नहीं जाती है, ठीक है। तो both convention have violated some of the cases, यानी कि सम क्या बहुत सारे केसेस में, सेकंड वाले तो बहुत सारे केसेस में वॉयलेटेड हो रही है। कोई भी आज की डेट में ऐसा इंसान नहीं है जो आप लोगों को बोले कि हाँ ये इंसान जो है ये गवर्नर है, इसको मैं अपॉइंट कर रहा हूं, एक बार पूछ लेता हूं चीफ मिनिस्टर से, क्या चीफ मिनिस्टर साहब जो है इनको पसंद कर पा रहे हैं। तो कोई भी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी आज की डेट में मुझे तो देखने को नहीं मिली, आपको मिल गई हो तो बताना, मुझे भी अच्छा लगेगा जानकर।
आगे जो कंडीशन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही है उसके ऑफिस की कंडीशन है, यानी कि राज्यपाल का जो कार्यकाली शर्त आप लोग बोल सकते हैं, यानी कि उसके कार्यकाल की जो शर्त है उसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। सबसे पहले तो ये बोला जा रहा है कि should not be the member of parliament या फिर स्टेट लेजिस्लेचर, ना तो वो पार्लियामेंट का मेंबर हो, संसद का पार्ट हो, ना ही वो यहाँ पर जो विधानसभा है उसका पार्ट हो, इन दोनों से वो दूर रहना चाहिए। एक तो इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को ये याद रखनी है, यानी कि इसमें से किसी का भी पार्ट नहीं होना चाहिए। इंडिपेंडेंट एक नॉन पॉलिटिकल मेंबर को लाने की बात की जाती है। किसी भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में ना हो, ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ में, स्टेट गवर्नमेंट के साथ में, ना ही लोकल जो हमारे मेंबर जो एक तरीके से म्युनिसिपैलिटी पंचायत, कहीं पर भी यहाँ पर ये एक तरीके से काम न कर रहा हो किसी भी तरीके से। राज्य भवन जो है वो डिटरमाइन किया जाता है यहाँ पर बेसिकली बाय the parliament, यानी कि जो भी यहाँ पर फायदे मिलेंगे किसी पर्टिकुलर गवर्नर को, वो फायदे आप लोग याद रखिएगा खुद पार्लियामेंट डिसाइड करती है कि हाँ ये चीजें यहाँ पर इस इंसान को दी जानी है। तो जो भी पेंशन जो भी वगैरह यहाँ पर फैसिलिटीज वगैरह जो की जाएगी वो यहाँ से निकल कर आएगी, ठीक है। और इसी के साथ में यहाँ पर दो या फिर दो से ज्यादा राज्य का गवर्नर भी अपॉइंट किया जा सकता है। इसलिए मैंने बोला कि पड़ोस में अगर कोई राज्य है उसका गवर्नर जो है वहां से निकल गया तो भाई को गवर्नर बनाया जा सकता है उस राज्य के कि यार तुम ले लो इस पोस्ट को, और भाई जो है खुश होते हुए उस पोस्ट को एंजॉय करते हुए, निर्वाह करते हुए, आगे बढ़ते हुए यहाँ पर नजर आएंगे। तो ये सारी की सारी बातें यहाँ पर बोली गई है इसके अंदर में कि ऐसी ऐसी कंडीशन है, तो टेंशन लेने की कोनो जरूरत नहीं है यहाँ पर, ठीक है। आगे बात करते हैं, बात की जा रही है ओथ एंड अफर्मेशन के बारे में। ओथ एंड अफर्मेशन इसको बेसिकली कई सारे लोग ये बोलते हैं कि एक तरीके से यहाँ पर ये जो गवर्नर होते हैं उसकी गवर्नर क्या बेसिकली पहले किसको पता है ओथ एंड अफर्मेशन में क्या डिफरेंस है, पहले आप लोग बताओ, ठीक है। देखता हूं आप में से कौन यहाँ पर इसको एक्सप्लेन करता है। दोनों में अगर मैं डिफरेंस बताने पर आप लोगों को आऊं तो जो ओथ होती है उसमें आप लोगों को ये देखने को मिलेगा वो पर्सन जो कि भगवान में विश्वास नहीं करता है उसके लिए हम लोग शब्द यूज करते हैं कि ओथ दिला दी जाए इस इंसान को। हिंदी में आप लोग इसको शपथ बोलते हैं। तो ओथ उसके लिए होती है कि एक तरीके से जो भगवान में विश्वास करता है, पर लेकिन ऐसे लोग जो कि नास्तिक हैं, भगवान में विश्वास नहीं करते हैं, उनके लिए होती है शपथ, उनके लिए बेसिकली उनके लिए होती है अफर्मेशन, और इसको बोलते हैं बेसिकली प्रतिमान, एक तरीके से प्रतिज्ञान बोलते हैं बेसिकली हिंदी के अंदर में, ठीक है। तो ये यहाँ पर दोनों में डिफरेंस है, तो इस तरीके से यहाँ पर इसको डिफाइन किया गया है। तो गवर्नर जो है वो बेसिकली फेथफुली एग्जीक्यूट करेगा ऑफिस, प्रिजर्व करेगा, प्रोटेक्ट करेगा, डिफेंड करेगा कॉन्स्टिट्यूशन, और अपनी जिंदगी को सेल्फ सर्विस के लिए प्रोवाइड कराएगा लोगों की बेसिकली हेल्प करने के लिए। ये आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा, यानी कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, इसको कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। चीफ जस्टिस जो है वो basically concern of state high court, और इसी के साथ में his absence में सीनियर मोस्ट जज आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा जो कि काम करता हुआ यहाँ पर नजर आएगा। तो दोनों को लेकर कोई कंफ्यूजन माइंड में होगा तो वो आप लोगों को दूर करना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, क्योंकि ये ऐसी छोटी छोटी क्वेश्चन है जो कि डायरेक्ट आप लोगों से पूछे जाते हैं। तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया उस पर्टिकुलर हाई कोर्ट का वो, या फिर यहाँ पर जो भी यहाँ पर मोस्ट सीनियर जज होगा वो यहाँ पर अपॉइंट करता हुआ नजर आएगा। टेन्योर जो है यहाँ पर ये फाइव ईयर का है, यहाँ पर जिस दिन से एंट्री कर लेते हैं पांच साल के बाद में ऑफिस छोड़ेंगे, पर लेकिन सारी सुविधा जो है वो प्रेसिडेंट के ऊपर डिपेंड करेगी, और रेजिग्नेशन भी प्रेसिडेंट को ही देकर जाएंगे। मतलब मतलब जब अपॉइंट करने वाला प्रेसिडेंट है तो रेजिग्नेशन लेटर लेने वाला भी प्रेसिडेंट ही होगा, क्योंकि उन्हीं के अंडर काम किया जा रहा है, उन्हीं के हिसाब से काम किया जा रहा है। पर लेकिन सुप्रीम कोर्ट के बारे में बात करें तो प्लेजर ऑफ the president बोला गया कि not justifiable, ये काफी एक तरीके से आप लोगों को देखने को मिलेगा, जिसके बारे में कई बार बोला जाता है कि एक तरीके से यहाँ पर कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो प्लेजर ऑफ the president होना चाहिए तो वो यहाँ पर एक तरीके से उसको इस तरीके से रखा गया कि ताकि उस पर कोई क्वेश्चन मार्क न लगा सके। मतलब जो चीज प्रेसिडेंट ने बोल दी, जो चीज राष्ट्रपति ने लिख दी, वही चीज सत्य है, उस पर कोई क्वेश्चन मार्क आप लोग नहीं लगाओगे प्रेसिडेंट के बेसिकली बोलने पर गवर्नर के केस में। तो इसलिए गवर्नर की पोस्ट जो है वो इतनी सारी कंट्रोवर्सी में फंस जाती है। तो रीजन ये नहीं है कि कंट्रोवर्सी में ऐसी फंसी घूम रही है, उसके पीछे रीजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है कि क्यों कंट्रोवर्सी में फंसी घूम रही है, तो उसके पीछे रीजन होता है, ठीक है। जिस तरीके से मैंने आप लोगों से डिस्कस की थी कि एग्जीक्यूटिव पावर होती है, लेजिस्लेटिव पावर होती है, फाइनेंशियल पावर होती है और जुडिशियल पावर होती है प्रेसिडेंट की, सेम पैटर्न में आप लोगों को देखने को मिलेगा। ये पावर आप लोगों के सामने निकल कर आती है गवर्नर की। तो गवर्नर की पावर भी आप लोग कुछ ऐसे ही देखने को मिलेगी। इनके बारे में भी जब हम लोग बात करेंगे तो आप लोगों को कुछ ऐसा ही पैटर्न गवर्नर का नजर आएगा जिस तरीका पैटर्न जो है आप लोगों को प्रेसिडेंट का देखने को मिला था, ठीक है। तो इसमें बेसिक सी चीजें हैं, ये सारी आप लोगों को पता ही है, पहले भी डिस्कस किया है कि एग्जीक्यूटिव एक्शन गवर्नर ले सकता है। इसी के साथ में यहाँ पर सी एम को अपॉइंट करता है, आप लोगों को पता ही यहाँ पर, ठीक है। यानी कि जो भी एग्जीक्यूटिव जो भी यहाँ पर अथॉरिटी होती है कहीं ना कहीं आप लोग बोल सकते हैं गवर्नर भी उसी तरीके से काम करता है, अपॉइंटमेंट करते हैं यहाँ पर एडवोकेट जनरल को भी यहाँ पर आप लोग देखते हैं अपॉइंटमेंट करते हैं, सी एम को अपॉइंट करते हैं। इंफॉर्मेशन रिलेटेड टू एडमिनिस्ट्रेशन यहाँ पर इनको इन्फॉर्मेशन जाती है। चांसलर यूनिवर्सिटी का आप लोगों को देखने को मिलेंगे। रिकमेंड कर सकते हैं constitution emergency, basically president rule और इलेक्शन जो है कंडक्ट कराए जाते हैं यहाँ पर स्टेट के अंदर में जब पंचायत और म्युनिसिपैलिटी के, तो उसमें भी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा ये रोल है। यानी कि एग्जीक्यूटिव ये सारे रोल आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे जिनको कार्यपालिका शक्ति बोलते हैं आप लोग, ठीक है। अगर बात करें लेजिस्लेटिव के बारे में तो यहाँ पर ये एड्रेस करता है लेजिस्लेचर जब फर्स्ट सेशन होता है, जैसे प्रेसिडेंट करते हैं ऐसे यहाँ पर ये करते हैं फर्स्ट सेशन के बारे में, समन करते हैं, प्रोरोग करते हैं, इनके जो एक पर्टिकुलर जो सेशन होता है उसको स्टार्ट करना या फिर उसको टर्मिनेट करना, ठीक है। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर भंग करना बोलते हैं बेसिकली प्रोरोग, ठीक है। समन होता है स्टार्ट करना। स्टेट लेजिस्लेचर असेंबली के बारे में बात करें तो प्रिजाइड कर एक तरीके से जब एक state legislature assembly to preside fell vacant, ठीक है। तो एक तरीके से यहाँ पर आप लोग देखते हैं लेजिस्लेटिव पावर जो होती है कहीं ना कहीं आप लोग बोलते हैं ये इस तरीके से आप लोग देखते हैं अगर वो वैकेंट हो जाती है यहाँ पर, ठीक है, तो कहीं ना कहीं यहाँ पर एक तरीके से बोलता है कि यहाँ पर एक तरीके से नहीं ग्राउंड एक जो फ्लोर होता है उस पर वोटिंग कराने की जब बात आती है यहाँ पर, तो आप लोगों को देखने को मिलता है यहाँ पर अगर वो वैकेंट हो गई है लेजिस्लेटिव असेंबली तो एक तरीके से खाली हो जाएगी। तो फिर यहाँ पर इसकी रेस्पॉन्सिबिलिटी रहती है कहीं ना कहीं यहाँ पर कि कोई पॉलिटिकल पार्टी को एक तरीके से बुलाए और बोले कि क्या आप लोग यहाँ पर इस पोस्ट को फिल कर सकते हो। अगर वो भी रेडी नहीं होते हैं तो फिर क्या रहती है, फिर यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा कि कोई सी और को बोले, अगर वो भी नहीं आ रहा है तो फिर यहाँ पर इलेक्शन कराए जाते हैं। पर लेकिन अगर यहाँ पर है ही नहीं है हमारे देश के अंदर में, अगर बात करें जो लेजिस्लेटिव असेंबली स्टेट के अंदर में, तो फिर यहाँ पर ऑर्डिनेंस भी लाने की बात की जाती है तो वो गवर्नर ही लेकर आते हैं। डिस्क्वालीफाई करना मेंबर को, तो यहाँ पर भी आप लोगों को देखने को मिलेगा basically disqualification of the member of election commissioner, ठीक है, स्टेट के अंदर में। रिपोर्ट जो यहाँ पर आती है स्टेट पी एस सी और कैग की, उसके रिलेटेड बात करें तो ये सारी लेजिस्लेटिव पावर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी गवर्नर की, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर इनके बारे में कई बार पूछ लिया जाता है। और एक्स्ट्रा भी बात करें तो one hundred and fourth amendment constitution, one hundred fourth amendment of constitution extend करता है डेडलाइन कि जो भी यहाँ पर reservation of the seat of member of schedule caste और शेड्यूल ट्राइब लोकसभा और स्टेट असेंबली के अंदर में period for the ten year, ठीक है। तो यहाँ पर amendment does not however extend the period of reservation for two Lok Sabha seat अगर बात करें और स्टेट असेंबली की रिजर्व रहती थी फॉर the यहाँ पर एंग्लो इंडियन कम्युनिटी, आप लोगों को पता है अब यहाँ पर इनको हटा दिया गया है, ठीक है, पहले ये हुआ करती थी, अब यहाँ पर ये आप लोगों को नहीं देखने को मिलती है। पहले हमारे देश के अंदर में एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के लिए सीट रिजर्व रखी जाती थी, यानी कि ऐसे लोग जो अंग्रेजों के साथ में हमारे देश के लोगों ने शादी की, तो जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी है तो उनके लिए अलग से रोल प्ले होना चाहिए, तो उनको बेसिकली जगह दी गई थी कि हाँ इनका भी कोई ना कोई रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, पर आज की डेट में ऐसा देखने को आप लोगों को यहाँ पर नहीं मिलता है, ठीक है। तो लेजिस्लेटिव पावर में क्या है, जैसे बिल को एक्सटेंड देना, ठीक है, ठीक है भाई साहब सही है, बिल को इसी के साथ में विद होल्ड कर लेना या फिर रिटर्न कर देना, उसको वापस कर देना, यानी कि जो जो प्रेसिडेंट के हमने डिस्कस किए थे वही सारे हैं। और यहाँ पर प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए भी रख लेना, प्रेसिडेंट के कंसिडरेशन के लिए रखेंगे तो यहाँ पर एक तो हो सकता है कि अगेंस्ट the constitution है तब प्रेसिडेंट के लिए रखेंगे, या direct principle of the state policy के अपोज में है, या against the interest of the country है, या फिर एक्वाइजिशन ऑफ the property जो आर्टिकल थर्टी वन ए के तहत में है तो डील करता है, तो उनको लिए यहाँ पर रोक सकते हैं। ये इतनी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर आप लोग स्टार लगा लेना, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन अगर बने तो आप लोग कंफ्यूज आ जाओगे यहाँ पर, ठीक है। मतलब डी पी एस पी है यहाँ पर और प्रोविजन है बेसिकली यहाँ पर कि एक तरीके से प्रॉपर्टी से रिलेटेड, अगर उसके खिलाफ कोई भी यहाँ पर कानून आ रहा है तो प्रेसिडेंट के लिए कंसर्न की प्रेसिडेंट के लिए वो बिल जो है वो रोका जा सकता है गवर्नर के द्वारा, ठीक है। तो बेसिक सी चीज है। फाइनेंशियल पावर के बारे में बात करें तो आप लोग याद रखिएगा कि फाइनेंस जो कमीशन है उसके बारे में बात करें, मनी बिल के बारे में बात करें, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट यानी कि स्टेट गवर्नमेंट का जो बजट होता है उसके बारे में बात करें, कंटिजेंसी फंड यानी कि अकस्मात निधि यानी कि आपातकाल फंड उसके बारे में बात करें, तो इससे रिलेटेड पावर जो होती है वो गवर्नर के हाथ में आप लोगों को देखने को मिलती है। तो इसको लेकर भी कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसी चीजें हैं जो मैंने प्रेसिडेंट के वहां पर भी डिस्कस की थी, सेम पैटर्न स्टेट से रिलेटेड आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। इसलिए कहते हैं कि रिप्लिका तो है स्टेट में प्रेसिडेंट और गवर्नर, तो फिर यहाँ पर इनको पावर क्यों यहाँ पर इस तरीके से इलेक्शन की नहीं दे रखी है, तो ये बहुत सारे रीजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं, ठीक है।
इसी के साथ में मैंने जुडिशियल पावर जो है, जो जुडिशरी से रिलेटेड पावर है, ये डिस्कस की थी आप लोगों से कि यहाँ पर जब प्रेसिडेंट के हाथ में पावर रहती है कि ग्रांट करना, पार्डन, इसी के साथ में रिप्राइव, रिस्पाइट और रिमिशन, तो इनका डिफरेंस मैंने आप लोगों को समझाया था। पहले तो वीडियो को पॉज कर कर आप लोग खुद से एक बार एक्सप्लेन करो ताकि मुझे पता चले कि आप लोगों को कितनी बातें इसमें से याद है, और अगर नहीं एक्सप्लेन कर पा रहे हो तो जो जो चीज़ें मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ उनको थोड़ा ध्यान से सुन लो ताकि आप लोग उनको याद रख पाओ, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, एक एक कर कर हम लोग डिस्कस करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं किसके बारे में कि यहाँ पर जो ग्रांट किया जाता है पार्डन। पार्डन होता है कि क्षमा दे देना बेसिकली किसी को, ठीक है। एक तरीके से आप लोग बोलते हैं कि इंसान को छोड़ देना, जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी वाली बात यहाँ पर देखने को मिलती है, तो ये यहाँ पर इसको पार्डन बोला जाता है। दोस्तों जब मैंने आप लोगों को प्रेसिडेंट के बारे में पढ़ाया था उस टाइम पर मैंने पार्डन जो है वो काफी अच्छे से एक्सप्लेन किया था आप लोगों को, और ये बोला था कि प्रेसिडेंट सारी सजा जो है वो माफ कर देते हैं, जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी, यहाँ पर फांसी की सजा तक भी आप लोगों को देखने को मिलती है। पर लेकिन ये जो फांसी की सजा होती है ये प्रेसिडेंट ही माफ कर सकते हैं, ये पावर गवर्नर के हाथ में आप लोगों को देखने को नहीं मिलती है। तो पार्डन में छोड़कर फांसी की सजा को गवर्नर जो है वो सारी सजा माफ कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए मैंने बोला कि इसको थोड़ा सा याद रखिएगा, टेक्निकली कई बार स्टेटमेंट देकर कंफ्यूजन में डाला जा सकता है। अभी यहाँ पर पॉइंट नंबर टू जो आता है उसके बारे में बात करें, इसको बोलते हैं रिप्राइव। रिप्राइव का मतलब क्या है, अगर किसी इंसान को दस साल की सजा मिली हुई है, ठीक है, उसकी सजा घटा के सात साल की कर दी, मतलब क्या है कि मजा आ गया इसलिए कर दी, नई कोई कंडीशन बन गई, या तो कोई प्रेग्नेंट वुमेन है या किसी को कोई डिजीज है, तो कुछ ऐसी सिचुएशन बन गई जिसकी वजह से उसकी सजा जो है वो कम करनी पड़ गई कि पता चला सजा पूरी करने से पहले ये इंसान यहीं पर ही मरे, तो ऐसी कोई कंडीशन न बन जाए। तो इसके चलते यहाँ पर ये प्रोविजन रखे गए हैं कि गवर्नर इस सिचुएशन को चेक करेगा और अगर गवर्नर को लगता है कि हाँ यार बिल्कुल सही चीज़ है, इस तरीके से हो रहा है यहाँ पर, तो वो यहाँ पर फिर डिसीजन लेता हुआ नजर आएगा। ये जो बातें मैंने बताई हैं यहाँ पर ये किसके बारे में है, यह है रिस्पाइट के बारे में, ठीक है, रिस्पाइट के बारे में है यहाँ पर ये जो बातें मैंने अभी आप लोगों को बताई है कि ऐसी कोई कंडीशन बन जाए प्रेग्नेंट वुमेन वाली वो सारी। रिप्राइव क्या होता है कि फांसी की सजा मिल गई है इंसान को, उसको थोड़ी देर के लिए रोक देना। रोक देने का मतलब यहाँ पर यह ताकि वो कहीं और गुहार लगा सके, अपनी जिंदगी को बचाने का कोई और तरीका ढूंढ सके, तो उसको वो अपॉर्चुनिटी दी जाती है कि जा तू अपनी जिंदगी बचा ले, नहीं तो तेरा काम जो है वो लगने वाला है लाले। तो ये यहाँ पर रहता है, इसको बोलते हैं रिप्राइव। तो रिप्राइव और रिस्पाइट में डिफरेंस याद रखिएगा, ठीक है। तो ये याद रखिएगा यहाँ पर रिस्पाइट और रिप्राइव, ठीक है। तो रेस्पेक्ट दी जाती है वुमेन को, उसको रिस्पाइट बोलते हैं, और रिप्राइव यानी कि रिप्राइव यानी कि फिर से उसको फांसी देने के लिए प्रेयर प्रेयर किया जा रहा है, एक तरीके की उसकी फांसी रुके तो उसके लिए वो प्रेयर कर रहे हैं, तो रिप्राइव, ठीक है। कुछ भी करके आप लोग याद रख सकते हैं। नेक्स्ट बात की जा रही है रीमिशन के लिए, तो रीमिशन में यहाँ पर जो पर्टिकुलर इंसान जो काम कर रहा है उसको फिर से मिशन दे दिया जाता है, यानी कि उसकी जो है टाइम डिक्रीज कर दिया जाता है, और उसी के साथ में उसकी जो सजा है वो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा, थोड़ी सी लो कर दी जाती है, फिर से दूसरे मिशन पर उसको भेजा जाता है, ऐसा आप लोग बोल सकते हो। ये भी पावर जो है वो गवर्नर के हाथ में आप लोगों को देखने को मिलती है, ठीक है।
इसी के साथ में अपॉइंटमेंट किया जाता है, यहाँ पर पोस्टिंग की जाती है या प्रमोशन किया जाता है। डिस्ट्रिक्ट जज जो रहते हैं हाई कोर्ट से रिलेटेड, यहाँ पर अगर बात करें जो जज रहते हैं उनके बारे में बेसिकली बात की जा रही है। तो डिस्ट्रिक्ट जज और हाई कोर्ट से रिलेटेड जो बातें हैं यहाँ पर, तो उसमें भी पार्टिसिपेशन गवर्नर का देखने को मिलता है, ठीक है। कंसल्ट करते हैं प्रेसिडेंट के साथ में अपॉइंटमेंट जज जब स्टेट के हाई कोर्ट की बात की जाती है। जुडिशियल सर्विस के बारे में बात करें with state high court consult किया जाता है, तो गवर्नर की जुडिशरी पावर यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलती है जब इन चीजों के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो बहुत ही बेसिक सी इंफॉर्मेशन है जो कि आप लोग याद रख सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन आप लोगों के सामने यहाँ पर देखता हूं कौन इसका सही सही एग्जैक्ट आंसर देता है। बात की जा रही है when a bill passed by the state legislature attempt to take away the power of the high court is the जो presented before the governor for his assent, तो यहाँ पर वो क्या करेगा, क्या वो उसको यहाँ पर मे गिव the assent, क्या वो उसको असेंट दे देगा, मे विदहोल्ड his assent, क्या उसकी असेंट को विदहोल्ड कर लेगा, is bound to return the bill for the reconsideration, उसको रिकंसिडरेशन के लिए करेगा, is bound to reserve the bill for the consideration of the president. तो याद रखना जब कोई भी स्टेट असेंबली जो है वो अपने दायरे से बाहर जाने की काम करे, बोले कि अपने पैजामे से बाहर जाने की काम करे, जब भी वहां पर ये गवर्नर का काम ही यही होता है कि उनको जाने से रोके और उस पर्टिकुलर बिल को जो है प्रेसिडेंट के लिए वो क्या करेगा, प्रिजर्व कर लेगा, रिजर्व कर लेगा कि अब तो प्रेसिडेंट साहिब ही देखेंगे। प्रेसिडेंट का मतलब क्या होता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट देखेगी कि तुम ऐसी हरकतें क्यों कर रहे हो, ठीक है। तो दायरे से बाहर नहीं जाना है, ये बताने की कोशिश की जाती है इस पर्टिकुलर मुद्दे के अंदर में। तो ये चीजें आप लोगों को क्लियर होनी चाहिए बिल्कुल, अगर क्लियर नहीं होगी तो आप लोग इसको कंफ्यूजन में लेकर चले जाओगे, ठीक है। तो बोला क्या गया यहाँ पर डी में आप लोग देखते हैं कि bound to reserve the bill for the consideration of the president, ये बात यहाँ पर बोली गई है। तो बहुत ही बेसिक सी और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये पॉइंट है आप लोगों के सामने कि in case if the same person is appointed as a governor for the two or more state, जो यहाँ पर उसके लिए जो भी यहाँ पर उपलब्धियां, जो भी उसके लिए फायदे जो भी यहाँ पर रहते हैं, अलाउंसेज जो दिए जाते हैं, तो यहाँ पर allow payable to him by with a किस पर्टिकुलर यहाँ पर एक कौन उसको वहन करता है, इनके कौन पे करता है, तो ये बात बोली गई है। वन ऑफ the state जो डिसाइड करता है यहाँ पर by the president, the first state in which जो अपॉइंट किया गया है, both state share the such जो भी यहाँ पर उसके पास में जो बर्डन रहता है, the second state in which he is been appointed, he has been appointed. तो आप लोग के हिसाब से यहाँ पर कौन होगा अगर कॉमन सेंस के हिसाब से माने, मतलब कि मान लीजिए यहाँ पर मैं बोलूँ, यहाँ पर आप लोग बोले कि सर हमको कुछ यहाँ पर खरीदना है, दो दोस्त हैं मिलकर काम कर रहे हैं हम लोग, और हम लोग चाहते हैं कि हम लोग यहाँ पर एक लैपटॉप लेकर आ रहे हैं, बैठकर हम लोग लेक्चर को एंजॉय किया करेंगे। अब अगर दोनों मिलकर आप लोग यहाँ पर बेसिकली लेक्चर को एंजॉय करोगे तो एक इंसान बोले कि बस मैं पैसे दे दूंगा, तो ये कोई बात बनती नहीं है। लेक्चर तो दोनों देखेंगे, हक तो आप लोग दोनों दिखाओगे।
तो यहाँ पर जब दोनों हक दिखाने वाले हो तो पैसे भी दोनों ही डालोगे, क्योंकि दोनों के करियर की बात है। तो both state share by a such जो जो एक तरीके से proportion at determined by the president of India. तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट आप लोग यहाँ पर याद रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन अगर बने कल को तो आप लोगों को इसको लेकर कंफ्यूजन में नहीं रहना है। तो बोथ the state जो बोथ the state जो है वो शेयर करते हैं such proportion as determined by the president in India. तो ये याद रखना, यानी कि एक इंसान वहन नहीं करेगा, दोनों के दोनों वहन करेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल सकता है। कई बार ऐसे क्वेश्चन जो है वो माइंड में कंफ्यूजन डाल देते हैं, पर लेकिन अगर ढंग से पढ़ोगे कंफ्यूजन नहीं रहेगा, ठीक है। Consider the following statement with reference to governor, यानी कि गवर्नर के रेफरेंस में कौन सी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है ये बोला जा रहा है। As regard legislative power the governor of the state is not a part of the state legislature, यानी कि जो गवर्नर है स्टेट का वो स्टेट लेजिस्लेचर का पार्ट नहीं होगा। कंसिडर करनी है यहाँ पर फॉलोइंग स्टेटमेंट कौन सी यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पर लेजिस्लेचर पावर अगर बात करें तो governor of the state is not a part of state legislature. इसी के साथ में सेकंड में बोला गया है कि governor of state has no emergency power to meet the situation arising for the external aggression, यानी कि कोई हमारे देश के ऊपर अगर अटैक कर देता है तो गवर्नर को कोई भी पावर उससे रिलेटेड नहीं दी गई है। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है? Only one, only two, both या फिर नन ऑफ the above, ये आप लोगों को बतानी है। मैंने स्टेट लेजिस्लेचर के बारे में जब आप लोगों को पढ़ाया था तो साफ साफ शब्दों में मैंने एक एक पॉइंट आप लोगों के सामने डिस्कस किया था कि स्टेट लेजिस्लेचर में ये आप लोगों को हमेशा याद रखना है कि गवर्नर होगा, चीफ मिनिस्टर होंगे, इसी के साथ में यहाँ पर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होगी और इसी के साथ में यहाँ पर एडवोकेट जनरल होंगे। ये सारी बातें मैंने बड़े ही डिटेल में आप लोगों को एक्सप्लेन की है, कोई डाउट इसके रिलेटेड आप लोगों का नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि regard the power of the governor state legislature is not the part of state legislature, तो ये स्टेटमेंट ऑलरेडी यहाँ पर अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारने वाली बात होगी। तो यहाँ पर ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत हो गई कतई। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं कि governor and the chief minister के बारे में बात की जा रही है, तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आप लोग माइंड में क्लियर रखिएगा, क्योंकि इसको लेकर कोई डाउट आप लोगों के माइंड में नहीं रहेगा, तो अच्छे से आप लोग चीजों को समझ पाएंगे, ठीक है। डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं ऐसे, तो माइंड में जितने क्लियर रहेंगे उतने ही अच्छे से आप लोग चीजों को समझ पाओगे। एक एक पॉइंट क्लियर कर कर आप लोगों को आगे बढ़ना है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात क्या बोली गई है, ये भी ज्यादा खतरनाक लेवल की बात है। According to constitution of India the same person can not function as a governor of two or more state as a same time, यानी कि सेम टाइम पे सेम पर्सन जो है दो या फिर दो से ज्यादा राज्य का गवर्नर नहीं बन सकता है। <laughs> कर देना सीधी सी बात है। <laughs> Article one fifty three of the constitution जो है वो बोलता है कि यहाँ पर there shall be a governor for each state, यानी कि देखो स्टेटमेंट अगर किसने पढ़ी नहीं होगी तो यहाँ पर आप लोग इसको कंफ्यूजन में ले जाओगे। यार ये बोला गया है आर्टिकल में कि गवर्नर जो है एक हर एक राज्य का गवर्नर होना चाहिए, ठीक है। दूसरे में ये बोला है कि एक ही इंसान जो है वो कई राज्य का गवर्नर हो सकता है। तो आप लोग इसको कैसे समझते हैं, ये चीज बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आप लोगों के लिए समझने वाली है, जो देखने वाली है, इसको आप लोग ढंग से समझेंगे तो याद रख पाएंगे। तो आर्टिकल एक सौ तिरेपन के बारे में बात की जा रही है, तो एक सौ तिरेपन ऑफ the constitution इसके बारे में जब कोई पूछे तो याद रखना कि which of the statement given above is incorrect. तो इनकरेक्ट आप लोगों ने पढ़ रखी है, इसलिए आप लोग आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि इनकरेक्ट कौन सी है। तो only one, only two, both या फिर नन ऑफ the above. तो ए, बी, सी या फिर डी आप लोगों के हिसाब से क्या है ये आप लोगों को बतानी है। तो आंसर बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर आप लोगों का होना चाहिए, उसमें कोई डाउट आप लोगों का नहीं होना चाहिए। तो क्या हो गया आंसर अगर आप लोगों के हिसाब से बात करें तो आंसर आप लोगों को यहाँ पर इसका ए देखने को मिलेगा, ए आंसर हो गया। यानी कि according to the constitution of India same person can not function as a governor of two or more state at the same time, ठीक है। तो can not function ये था कब से पहले था, ये उन्नीस सौ छप्पन से पहले हुआ करता था यहाँ पर, ठीक है। पर लेकिन उन्नीस सौ छप्पन के बाद में तो यहाँ पर सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया उन्नीस सौ छप्पन में, और गवर्नर can एक टू और या फिर मोर स्टेट। तो आर्टिकल एक सौ तिरेपन जो है वो बोलता है कि there shall be a governor for each state. यानी कि कुछ स्टेटमेंट से बोले कि ओरिजिनली जो पंचायती राज सिस्टम है वो पार्ट था हमारे संविधान का, ऐसा नहीं है कि हमारे संविधान में पंचायती राज सिस्टम के बारे में एक्सप्लेनेशन था ही नहीं कुछ भी, ठीक है। बस आर्टिकल चालीस में कुछ चीजें थोड़ी सी लिखी हुई थी, पर उससे पंचायती राज सिस्टम स्टैब्लिश नहीं किया जा सकता था। तो इसलिए आप लोग बोल सकते हैं कि चीजें एक्सप्लेन की गई बाटी में सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करके, तो कंफ्यूजन नहीं होना है, ठीक है। आगे बात की जा रही है कि गवर्नर ऑफ the state के बारे में बोला जाए कि is vested with the executive power of the constitution, governor of state is needed because the federal structure of the government जो है वो स्टेब्लिश करनी है। बात की जा रही है elected according to the original draft of the constitution, ठीक है, इलेक्टेड होना चाहिए ओरिजिनल ड्राफ्ट में, ये बातें बोली थी। कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट है ये बताना है, only one, two, three, one, three या फिर ऑल ऑफ the above. तो ए, बी, सी या फिर डी में से कौन सी आंसर सही होगी आप लोगों के हिसाब से? इसका आंसर देखिए अगर तो आप लोगों को आंसर डी मिलेगा यहाँ पर कि गवर्नर से रिलेटेड सारी की सारी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है बेसिकली। सबसे पहले तो ये है कि एक तरीके से वेस्टेड एग्जीक्यूटिव पावर जो है गवर्नर के नाम पर ही सारे काम किए जाते हैं स्टेट के अंदर में, जैसे सेंटर के प्रेसिडेंट के काम करते हैं, ठीक है। नीडेड है because the federal structure के बारे में बात की जा रही है तो ये भी याद रखेगा। तो was elected according to the original draft of the constitution, तो यहाँ पर ये ऑलरेडी मैंने आप लोगों को समझा कि ये बोला गया था कि इलेक्टेड होना चाहिए वैसा बंदा, ठीक है, पर लेकिन वो चीजें चल नहीं पाई, ठीक है। आगे बात करते हैं गवर्नर की पावर के बारे में। गवर्नर जो है can summon, prorogue या फिर डिसोल्व कर सकता है असेंबली। दूसरा बोला है गवर्नर can adjourn जो sitting of the state assembly उसको एडजर्न भी कर सकता है। गवर्नर जो है एड्रेस करता है first session of the legislative assembly after the election, और गवर्नर जो है कोज है lay the annual budget on the state assembly. कौन सी करेक्ट स्टेटमेंट है ये बताना है, यानी कि only one, only two, all, only three या फिर ऑल ऑफ the above सही आंसर क्या है। तो यहाँ पर क्या क्या बोला है, पहला बोला है कि गवर्नर can summon, prorogue और डिसोल्व the state legislative जो स्टेट असेंबली होती है। तो ये किसके हाथ में पावर है, गवर्नर के हाथ में है क्या बताइए। Governor can adjourn the sitting of state assembly. Adjourn जो है, एडजर्नमेंट की जब बात करते हैं ये काम गवर्नर का नहीं होता है, ये काम होता है स्पीकर का, ठीक है। तो स्पीकर ऑफ the जो असेंबली होगा वो ये काम करेगा, ना कि गवर्नर। गवर्नर यहां पर पहले वाला काम कर सकता है पर दूसरा नहीं करेगा, ठीक है। फर्स्ट सेशन एड्रेस करेगा, और एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जिसको बजट बोलते हैं वो रखेगा। तो स्टेटमेंट आप लोगों की सी देखने को मिल गई, यानी कि ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत हो गई, ठीक है। आंसर अगर देखेंगे तो आप लोगों को यहाँ पर चीजें दिख जाएंगी, कोई कंफ्यूजन इससे रिलेटेड नहीं होना चाहिए। कॉन्सेप्ट को ऐसे याद करो कि कॉन्सेप्ट जो है दिमाग में छप जाएं, जब तक दिमाग में न छपे वो कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट नहीं रहते हैं। तो सिस्टमेटिक वे में चीजों को लेकर चलो और इतनी तसल्ली में पढ़ो ताकि सारी चीजें जो हैं आप लोग याद रख पाओ। तो कैसा लगा आर्टिकल, सच सच बताओ, मजा आया कि नहीं आया? एक एक पॉइंट जो है वो माइंड में क्रिस्टल क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? आज के बाद में गवर्नर में कोई डाउट रहेगा या फिर नहीं, ये आप लोगों को बताना है। बाकी क्या क्या देखा हम लोगों ने, हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि हमारा जो शिव शक्ति पॉइंट और इसी के साथ में तिरंगा पॉइंट और यहाँ पर नेशनल स्पेस डे के बारे में बात की। यूपी का जो केस था ये केस स्टडी के तरीके से भी आप लोग ले सकते हैं। एथिक्स के अंदर आप लोगों से यहाँ पर डायरेक्ट जो है चीजें पूछी जा सकती हैं। ये हादसा रेलवे के अंदर हुआ। बाकी हम लोगों ने यहाँ पर बातें की किसके बारे में, ये आप लोगों के पॉइंट थे यहाँ पर कि एशियन डेवलपमेंट बैंक के बारे में हम लोगों ने बातें की, इसी के साथ में डब्ल्यू एच ओ के बारे में भी हम लोगों ने बातें की, डिटेल में तसल्ली में समझा। इसी के साथ में यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हम लोगों ने सारे गवर्नर के बारे में देख लिए। तो कोई भी डाउट आप लोगों को यहाँ पर इससे रिलेटेड नहीं होना चाहिए। तो आज का डिस्कशन इतना ही है, छोटा सा नन्ना सा प्यारा सा डिस्कशन है। टाइम से टेस्ट के ऊपर पहुंच जाना आप लोग टेस्ट देने के लिए, और ढंग से तसल्ली में टेस्ट देना है जो भी सीरियस होकर यहाँ पर तैयारी कर रहा है, ठीक है। इसी के साथ में एप्लीकेशन जिसने डाउनलोड कर लिया रिव्यू जरूर दिया करो, अच्छा लगता है। पचास हजार से ज्यादा डाउनलोड हो चुके हैं, पचास क्या पचपन से भी ऊपर हो चुके हैं, अभी देखा नहीं था मैंने। और फोर पॉइंट नाइन की रेटिंग चल रही है, तो ये बहुत ही बड़ी बात है। आप लोग मतलब एक तरीके से इसके लिए तो सैल्यूट है आप लोगों को कि इतनी शानदार रेटिंग आप लोग दे रहे हो। तो ये दिल से एक तरीके से एक तरीके से मैं शुक्रिया करना चाहता हूँ यार कि आप लोगों ने सारे इनिशिएटिव को इतना अप्रिशिएट किया है यहाँ पर। ये बहुत बड़ी बात होती है, पांच में से फोर पॉइंट नाइन रेटिंग, समझ रहे हैं आप लोग यहाँ पर ये किस लेवल की चीज़ है। तो ये आसान नहीं है, इतनी सारी जो टीम लगी हुई है उसकी मेहनत है, तो उसमें आप लोग उसको अप्रिशिएट कर रहे हैं। फीडबैक जरूर दिया करो, उससे काफ़ी अच्छा लगता है यार, ठीक है। बाकी और भी कई सारे इनिशिएटिव आने वाले टाइम में आने वाले हैं, जैसे मैंने आप लोगों को बोला था कि सारे जो पेपर हैं G S one, G S two, G S three, G S four, वो आप लोगों को यहाँ पर अभी देखने को मिलेंगे अलग अलग। उनका कुछ सब्जेक्ट भी आप लोगों के रहेंगे, जैसे ई पी एफ ओ का कोर्स जो है वो एक्सपायर होने वाला है, तो उसके चलते यहाँ पर कुछ जैसे कि अलग अलग उसमें से कोर्स निकाल दिए जाएंगे, जो कि आगे अगर ज्वाइन करना चाहते हैं बहुत ही नॉमिनल प्राइस में रहेंगे, ठीक है, ताकि हर एक बच्चा जो है उसको ज्वाइन कर सके। माइन्यूट माइन्यूट प्राइस में रखे जाएंगे। कोई पर्टिकुलर इंडिविजुअल सब्जेक्ट अगर कोई ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ताकि आप लोग अपनी स्टडी अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकें। तो ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन, मैं आशा करता हूँ आप लोगों ने इसे एंजॉय किया होगा। फिर भी कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो बताना। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलता हूँ, तब तक अपना ध्यान रखिए। बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।